मीट दगिंप के स्पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है पिछले टुटारियल में मैंने आपके पास यह इमेज छोड़ी थी मैं इस इमेज में शिप के रंग को थोड़ा और गहरा करना चाता हूँ और ऐसा करने का सर्वोत्तम तरीका लेयर्स के साथ कार्य करना है अतर सर्वप्रथम मैं इमेज के उस हिस्से को जूम करता हूँ जहां शिप है और मैं एक नई लेयर जोड़ने के विकल्प पर क्लिक करता हूँ और साधारंतया एक नई लेयर जोड़ता हूँ मैं इस लेयर को शिप नाम देता हूँ और मैं लेयर फाइल प्रकार के रूप में ट्रांसपरेंसी का चयन करता हूँ अब अगला कदम सभी तीन रंग चैनलों की चमक को कम करना है और यह करने के लिए मुझे मल्टिप्लाई मोड का प्रयोग करना चाहिए और इस बार मैं यहां अन्य रंगों के साथ द्वीगुणित करने के लिए ग्रे रंग का प्रयोग करता हूँ क्योंकि यह इमेज में शिप को गेरे रंग में दिखाने में मदद करता है अतर रंग चैन मोड के विकल पर जाए और स्लाइडर को नीचे खीचते हुए ग्रे रंग के मान को तब तक कम करें जब तक मुझे मेरी पसंद की ग्रे रंग की शेड प्राप्त नहीं होती और अब बस इमेज में ग्रे रंग को खीचे और आपको एक गहरे रंग के जल यान से युक्त एक गहरे रंग की इमेज प्राप्त होती है Layer Dialog पर वापसा कर मैं Opacity Slider की मदद से और ग्रे रंग की लेएर को On एवं Off करने के द्वारा ग्रे रंग की तीवरता को नियंत रित कर सकता हूँ किन्तु इस Layer का प्रभाव पूरी Image पर लागू होता है और मैं इस प्रभाव को जलियान के शेत्र के लिए प्रतिबंदित करना चाहता हूँ यह करने के लिए मैं एक Layer Mask का प्रयोग करता हूँ Layer Mask यह परिभाशिक करता है कि Layer को कहां दिखाई देना चाहिए और कहां नहीं दिखाई देना चाहिए मैं Ship नामक Layer पर जाता हूँ और मैं उस Layer पर Right Click करता हूँ और फिर Add Layer Mask विकल्प का चैन करता हूँ और मैं Initialize Layer Mask में Black Color का चैन करता हूँ क्योंकि Black Color सभी Layer को चिपाने में मदद करता है और White Color सभी Layer को दिखाने में मदद करता है और इन अन्य विकल्पों के बारे में मैं आगे के टुटॉरियल्स में बताऊंगा Add पर क्लिक करें आप देख सकते हैं कि Layer का कोई प्रभाव नहीं है मैं Layer को On और Off कर सकता हूँ किन्तु Layer Mask लगाने के बाद इसका कोई प्रभाव नहीं होता किन्तु मैं Layer Mask में Paint कर सकता हूँ या किसी अन्य एडिट टूल का प्रयोग कर सकता हूँ और जब मैं Paint करता हूँ या Tools का प्रयोग करता हूँ तो या प्रभाव इमेज में दिखाई देगा Layer में Paint करने के लिए मैं White Foreground Color और Black Background Color का चयन करता हूँ मैं Brush Tool पर क्लिक करता हूँ Option डायलोग पर जाए और एक Brush का चयन करें जो गोलाकार 19 पिक्सल का है और मैं पुन यह जाज करने के लिए Layer पर जाता हूँ कि Layer Mask सेलेक्ट हुआ है या नहीं क्योंकि मुझे Layer Mask को Paint करना है Layer को नहीं मैं आपको इसका प्रभाव दिखाता हूँ मैं Layer Mode को बदल कर Normal Layer Mode कर देता हूँ और जैसा कि आप देख सकते हैं कि Image की उपरी Layer अद्रिश्य हो जाती है मैं यहाँ एक Brush सेलेक्ट करता हूँ और जलियान के एक भाग पर पेंटिंग करना शुरू करता हूँ और आप देख सकते हैं कि एक ग्रे रंग की Layer प्रकट होती है और जब मैं स्वयम एक Layer का चैन करता हूँ तथा उसे Paint करता हूँ आप देख सकते हैं कि अब Layer ग्रे रंग के बजाए सफेद रंग में Paint हो गई है मैं पुनर Layer Mask का चैन करता हूँ और X की दबाकर Foreground कलर को Black कलर में तथा Background कलर को White कलर में बदलता हूँ और अपने Layer Mask में सफेद रंग से Paint करना शुरू करता हूँ और काले रंग के कारण Image चिपी रहती है मैं सिर्फ Ctrl-Z दबाकर अंचाहे प्रभावों को समाप्त कर सकता हूँ और यहां हम वापस Ship के Layer Mask को Paint करते हैं अब मैं Background रंग को काले रंग में और Foreground रंग को सफेद रंग में बदल देता हूँ और Ship की Form को भरना शुरू करता हूँ मुझे लगता है कि Normal Mode में Paint करना अधिक आसान होता है चुकि सामान्य Mode में Paint करने के बाद हमें एक ग्रे रंग का Ship प्राप्त होता है अतर एक आधिक Layer Mode की तुलना में इसे Background से अलग करना अधिक आसान होता है Ship के Fine Edges को Paint करने के लिए मैं Brush Size को कम करता हूँ आप तीन अलग-अलग तरीकों से एक छोटी Brush का चैन कर सकते हैं पहला तरीका Brush के आकार को कम करने के लिए Scale का प्रयोग करना है दूसरा तरीका यहां इस छोटे नीले रंग के त्रिभुच पर क्लिक करें और किसी भी आकार के Brush का चैन करें या आप बड़े कोश्ठक दबाकर भी यह कर सकते हैं खुला बड़ा कोश्ठक ब्रश के आकार को कम करता है और बंद बड़ा कोश्ठक ब्रश के आकार को बढ़ाता है मैं विवरणों के लिए छोटे ब्रश का प्रयोग करना चाता हूँ अतर मैं खुला बड़ा कोश्ठक दबाता हूँ किन्तु आप कल्पना कर सकते हैं कि मैं यहां क्या करने वाला हूँ और आपको पूरे शिप को पेंट करने के लिए मेरा इंतजार नहीं करना होता है अब मैं पूरे शिप को एक ग्रे रंग की लेयर से पेंट करता हूँ और मुझे उन खेतरों की जांच करनी होगी जहां मैंने किनारों को अधिक पेंट कर दिया है अतर मैं लेयर मोड को बदल कर मल्टिप्लाइ मोड का चैन करता हूँ और ओपैसिटी स्लाइडर को थोड़ा कम करता हूँ ओपैसिटी स्लाइडर को इस तरह समायोजित करें की आपको इमेज में एक गहरे रंग का शिप प्राप्त हो जाए और मैंने काफी अच्छा काम किया है किन्तु मैं शिप के सामने नदी की सतर के होने से खुश नहीं हूँ और मुझे इसे थोड़ा और चमकदार बनाना चाहिए अतर मैं एक्स की दबाकर फोरग्राउंड कलर को काले रंग में बदलता हूँ और शिप के सामने की नदी की सतर को काले रंग से पेंट करना शुरू करता हूँ जिससे इसे शिप की तुलना में अधिक गहरा बनाया जा सके मुझे इस इमेज पर कार्य पूर्णा करने के बाद इस प्रभाव की जांच करनी होगी और तदनुसार परिवर्तन करने होंगे अब उस कार्य की जांच करते हैं जो मैंने किया है मैं जूम मोड का प्रयोग करके इस इमेज में जूम करता हूँ और मैं सिर्फ ओपैसिटी स्लाइडर को खिसका कर शिप के रंग को थोड़ा अधिक गहरा और चमकीला बना सकता हूँ मुझे लगता है यह अच्छा लग रहा है और मैंने लेयर की मास्किंग करके एक अच्छा कार्य किया है किन्टु मुझे लगता है कि शिप का रंग थोड़ा फीका है और यह संभव है क्योंकि शिप लेयर कलर करेक्शन लेयर के उपर है और वे शिप लेयर के आगे कार्य कर रहे हैं अतर मुझे सिर्फ शिप लेयर को कलर करेक्शन लेयर के नीचे रखना है और आप परिवर्तन देख सकते हैं, शिप का रंग अब रंग हीन हो जाता है अब मैं पूरी इमेज को देखता हूँ और इसके लिए शॉर्टकट कीज शिफ्ट कंट्रोल इ है और मुझे लगता है कि यह बैक्ग्राउंड रंग चीडियों और शिफ्ट के बीच एक अच्छा संतुलन है, शायद शिफ्ट की तिवर्ता को थोड़ा और कम करना चाहिए और अब यह बैतर लगता है मुझे लगता है कि यह सर्वोत्तम है जब मैं बिना रंग गहरा किये, इमेज और शिफ्ट लेयर की तुलना करता हूँ चिडिया और शिफ्ट, शिफ्ट लेयर में काफी गहरे हैं और मुझे लगता है कि मुझे इस इमेज के लिए लेयर मास्ट का प्रयोग करके अच्छे परिणाम प्राप्त हुए मैं किसी भी समय सभी लेयर टूल्स की मदद से प्रभावो को बदल सकता हूँ मैं सिर्फ एक चीज भूल गया कि मैंने लेयर मास्ट को बहुत शार्प एज के साथ पेंट किया है और जब मैं इमेज को जूम करता हूँ तो आप यहाँ एक हार्ड बॉर्डर देख सकते हैं और मैं थोड़ा चिकना बॉर्डर चाता हूँ क्योंकि यह विशेशकर कोहरे के परिज्रिश्य में थोड़ा बनावटी प्रतीत हो सकता है उसके लिए मैं थोड़ा एडिट करने के लिए लेयर मास्क का चैन करता हूँ और टूल बार से फिल्टर का चैन करता हूँ और ब्लर चुनता हूँ ब्लर में मैं गौसियन ब्लर का चैन करता हूँ और शिप के भाग पर जाता हूँ और मैं Horizontal Radius के मान को कम करके 4 कर देता हूँ और OK पर क्लिक करता हूँ और Layer Mask को Blur करता हूँ और आप यह प्रभाव देख सकते हैं कि Ship के Hard Edge चले गए हैं और अब यह अच्छा लगता है अब मैं इस Image के साथ कुछ सुधारात्मक कार्य करने के लिए तयार हूँ जब आप Image को देखते हैं तो आपको पानी में कुछ लकडी दिखाई देती है और बाई और एक चिडिया का आदा हिस्सा दिखाई देता है जो की किनारे पर कट गया है और मैं उन्हें क्लोन करना चाता हूँ अतर पुना मैं Zoom Tool का चैन करता हूँ और वहाँ Zoom करता हूँ जिस भाग में लकडी का भाग दिखाई देता है और Healing Tool का चैन करता हूँ Healing Tool कुछ हद तक Clone Tool की तरह है लेकिन यहाँ इस थिती में बैतर काम करता है जब मैं Healing Tool का चैन करता हूँ तो मुझे Mouse Point के साथ एक व्रित दिखाई देता है और मैं Image पर क्लिक नहीं कर सकता हूँ और Mouse Point में एक छिपा हुआ चिन्न है छिपा हुआ चिन्न इसलिए है क्योंकि मैंने Heal Source का चैन नहीं किया है और मैं Control के साथ क्लिक करके यह कर सकता हूँ मुझे एक अच्छे Heal Source का चुनाव करना है और फिर मुझे Control दबा कर क्लिक करना है और मुझे लगता है कि यह Heal Source के लिए एक अच्छा स्थान है और अब मैं लकडी वाले भाग पर क्लिक करता हूँ यह यहां एक समस्या है और यहां समस्या यह है कि मैं गलत लेयर पर काम कर रहा हूँ मुझे बैक्ग्राउंड लेयर पर काम करना चाहिए था और मैं लेयर मास को एडिट करने का प्रयास कर रहा था वास्तव में मुझे background layer का चयन करना चाहिए और उस layer की एक copy बनानी चाहिए क्योंकि मैं मूल background layer में कोई परिवर्तन नहीं करना चाहता हूँ अब पुन healing tool का प्रयोग करके देखते हैं और अब मैंने दूसरी गलती कर दी है मेरा source यह उपरी grey layer है और वास्तव में मैं इसे undo कर सकता हूँ और यहां एक नए source का चयन कर सकता हूँ ठीक है उसको यहां लाए यहां क्लिक करें और यह कायब हो गया है इस भाग के लिए मैं इस भाग को source के रूप में चुनता हूँ और क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं कि यह चला गया है इमेज को 100% मोड में देखते हैं यह काफी अच्छी दिखाई देती है शायद मुझे इसे थोड़ा और बड़े ब्रश के साथ करना चाहिए था क्योंकि यह बिंदू अभी तक उसमें दिखाई दे रहे हैं अतर फिर से मैं Healing Tool का चैन करता हूँ और Source का चैन करता हूँ और उन बिंदू अपर क्लिक करता हूँ मुझे लगता है कि इसने कार्य किया अब मुझे बाई और इस आधी कटी हुई चिडिया को गायब करना है इसके लिए मैं यहां इमेज में पुना जूम करता हूँ और मैं Clone Tool का चैन करता हूँ Cloning Tool, Healing Tools जितना चटिल नहीं है और मुझे इस Tool का प्रयोग करने का कोई खास अनुभव नहीं है चुकि यह गिंप में नया है अतर मुझे Healing Tool जैसी प्रक्रिया का पालन करना है मैं Source के रूप में सिर्फ यहां क्लिक करता हूँ फिर यहां चिडिया पर क्लिक करता हूँ और मुझे लगता है कि यह कार्य करता है वापस 100% पर जाएं उत्तम यह चिडिया गायब हो गई है मुझे लगता है कि अब यह image तयार है सबसे पहले मैं इस image को थोड़ा चमकदार बनाना चाहता हूँ किन्तु मुझे लगता है मैं finishing steps के रूप में यह कर सकता हूँ और मुझे लगता है कि यह उस तरह कार्य करता है जैसा यह अभी है और मैं इस image को एक poster पर print करना चाहता हूँ और printer aspect ratio के 3 is to 2 का उप्योग करता है और इस image का aspect ratio 2 is to 1 है अतर अब मुझे इसे बदलना होगा मैं canvas size की मदद से यह कर सकता हूँ जो वहाँ toolbar में image में है मैं canvas size का चॉयन करता हूँ और देखता हूँ कि image 1868 pixel चौड़ी है और इसकी उंचाई 945 pixel है और अनुपात की गणना करने के लिए मैं अपने calculator का प्रयोग करता हूँ अतर मैं 1868 को 3 से भाग देता हूँ और फिर 2 से गुणा करता हूँ जिसके परिणाम स्वरूप मुझे 1245 प्राप्त होता है मुझे इसे यहां अंचेन करना होगा अन्यता चौड़ाई भी बदल जाएगी और उचाई में 1245 टाइप करें अब image ठीक है यह top पर fit होगी और bottom पर एक सफेज strip छोड़ देगी और मैं layer को resize नहीं करता सिर्फ ok पर click करें और अब मेरे पास एक ऐसी image है जिसके bottom पर कुछ नहीं है मुझे bottom भाग को भरना है और इसके लिए मैं layer fill type white के साथ एक नई layer का चैन करता हूँ और इस layer को सबसे नीचली layer के रूप में प्रयोग करता हूँ bottom में इस सफेट छेत्र को बाद में हटा दिया जाएगा किन्तु मैं इसे printer के लिए clue के रूप में प्रयोग कर सकता हूँ यह printer मूल रूप से एक print engine यूख एक computer है और इस बारे में कुछ clue प्राप्त करने के लिए इसका परीक्षन करते हैं कि इसे कैसे handle करते हैं यह image यहां काफी असामान्य है यह लगबग काली और सफेद है और इसमें अधिक चमक भी नहीं है मैं यहां एक आयत का चयन करता हूँ और इसे पूरी image के उपर रखता हूँ blend tool gradient filled with का चयन करता हूँ और gradient को काले से सफेद पर set करता हूँ और अब मैं इसे यहां gradient से भरता हूँ बस क्लिक करें और एक line खीचे और अब मेरे पास आयत में काले और सफेद रंग की पूरी color range है मेरे पास काले से पूरे सफेद रंग का एक शित्र है मैं इसे एक बार और दोर आता हूँ यहां blend tool का चयन करके और इस बार मैं saturation नामक एक विशेश gradient का प्रयोग करता हूँ इसमें पूरी color range है और पुना इस gradient को भरें अब मेरे पास printer के लिए सुझाव है कि image को सुरक्षित कैसे करें और यदि रंग नहीं आते हैं मैं यहां हमेशा कर सकता हूँ इसे लाल माना जा सकता है और इसे हरा माना जा सकता है मुझे लगता है कि आज के लिए इतना परियाप्त है अधिक जानकारी के लिए info at the rate meetthegimp.org पर जाएं या meetthegimp.org ब्लॉग पर टिपणी करें या टॉप फ्लोर से फोरम ओफ टिप्स पर आएं मुझे बताएं कि आपको क्या अच्छा लगा मुझे क्या बहतर करना चाहिए आप भविश्य में क्या देखना चाहते हैं यह ट्यूटारियल प्रपाकर द्वारा अनुआदित है मैं यश्वोरा बाप से विदा लेता हूँ धन्यावाज